नमस्कार, मैं डॉक्टर शिल्पा यादव, सहायक आचार्य वनस्पति शास्त्र, राजकीय डूंगर महाविद्यालय बीकानेर। इससे पहले के वीडियो लेक्चर के माध्यम से हम बैक्टीरिया के जनरल करेक्टर्स के बारे में अध्ययन कर चुके हैं। आज हम बैक्टीरिया के अल्ट्रास्ट्रक्चर के सभी पॉइंट्स को डिस्क्राइब करेंगे। सबसे पहले बैक्टीरिया का डिस्ट्रीब्यूशन। बैक्टीरिया कॉस्मोपॉलिटन है, मतलब ये सभी प्रकार के आवासों पर मिलता है, जैसे मनुष्य व जंतुओं के शरीर, वायु, जल, मिट्टी, सभी प्रकार के जगह, सभी स्थानों पर जीवाणु उपस्थित होते हैं। मल मूत्र, सड़ी गली वस्तुओं, मृत जीवों के शरीर पर भी ये पाए जाते हैं। ये उष्ण स्रोत तथा बर्फ से ढके स्थान पर भी मिलते हैं। ये वायुमंडल में लगभग छः किलोमीटर की ऊंचाई तक तथा मध्य समुद्र तल तक, माध्य समुद्री तल तक लगभग पाँच किलोमीटर नीचे समुद्र की तलहटी में भी पाए जाते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि जो बैक्टीरिया हैं वो बहुत ज़्यादा सलाइन, मतलब जहाँ पर बहुत ज़्यादा खारापन हो, वहाँ से लेके जहाँ बहुत ज़्यादा पीएच हो, जहाँ पीएच जो है वो शून्य से भी, शून्य से लेकर ग्यारह तक, मतलब सभी प्रकार के पीएच पे, उच्च तापक्रम व उच्च अम्लता सभी जगह मौजूद हो सकते हैं। इससे हम क्या कहते हैं? कॉस्मोपॉलिटन कहते हैं। मतलब जो बैक्टीरिया है वो टेम्परेचर के, मॉइस्चर के, एसिडिटी के, सैलिनिटी के, सभी के एक्सट्रीम्स पर मौजूद हो सकता है। ये अपनी ह्यूमन बॉडी के ऊपर, डेड ऑर्गेनिक मैटर पे, जो एटमॉस्फेयर है उसमें लगभग छः किलोमीटर ऊपर तक, और जो सी फ्लोर है उससे पाँच किलोमीटर नीचे तक मीन सी लेवल से, और हॉट स्प्रिंग्स में और आइस में ज़ीरो से लेके इलेवन तक पीएच, मतलब acidity as acid as well as alkaline environment में। उसके अलावा हाई से हाईएस्ट से लेके लोवेस्ट टेम्परेचर तक ये सभी जगह मौजूद होता है। अब इसकी जो ये इतनी ज़्यादा हो रहा बोले कि सारे इतने सारे इसके हैबिटेट्स हैं, वो क्यों हैं, ये जानना बहुत आवश्यक है।
इसके कारण ये पहला कारण कि इसकी साइज़ बहुत छोटी है, सूक्ष्म है ये, माइक्रोस्कोपिक है, स्मॉल साइज़। दूसरा, इसकी रैपिड रिप्रोडक्टिव रेट है, तीव्र विभाजनशीलता है, हाई रेट ऑफ मल्टीप्लिकेशन। तीसरा, ये प्रतिरोधी अंतःबीजाणु रेजिस्टेंट एंडोस्पोर्स बनाते हैं। चौथा कारण है इसमें पोषण की विविधता है, वेरिएशन इन न्यूट्रिशन। मतलब जो भी ऊर्जा स्रोत, जो भी एनर्जी सोर्स मौजूद होता है, उन सभी एनर्जी सोर्स से ये अपना भोजन बना सकते हैं, ये पोषण प्राप्त कर सकते हैं, ये अपना न्यूट्रिशन गेन कर लेते हैं। ये एक और video lecture nutrition in bacteria, उसमें आपने पढ़ लिया होगा अब तक कि ये हर तरीके के एनर्जी सोर्स को यूज़ कर लेते हैं। फिर उसके बाद ग्रेट एक्सट्रीम्स के कारण तो ये सारे हुए। अब हम बात करते हैं इसकी साइज़ या आमाप की। तो हम बार बार इस चीज़ को पढ़ रहे हैं कि ये बहुत छोटे हैं, सूक्ष्म हैं, माइक्रोस्कोपिक हैं, ठीक है, और यूनिसेल्यूलर हैं। इनको सिर्फ माइक्रोस्कोप यानी सूक्ष्मदर्शी से देखा जा सकता है। तो कितना छोटा इनका साइज़ है? इनका साइज़ है पॉइंट फाइव से टू माइक्रॉन्स तक, है ना। Five into ten raise to power six जीवाणु मौजूद हो सकते हैं एक बूंद जल में, है ना। Five into ten raise to power six bacteria एक ड्रॉप ऑफ वाटर में मौजूद हो सकते हैं। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि ये कितने छोटे हैं। और एक माइक्रॉन का क्या मतलब होता है भाई? एक माइक्रॉन का मतलब होता है point zero zero one millimetre, है ना। Ten raise to power minus six microns का उनका मतलब होता है माइक्रॉन्स, ठीक है। तो अब इसमें एक पॉइंट और देखिए कि थायोफाइसिया वॉल्यूटेंस एक सल्फर बैक्टीरिया, गंधक जीवाणु है, ये सबसे बड़ा बैक्टीरिया है 18 माइक्रॉन्स का, ठीक है। तो ये हुआ साइज़ का वेरिएशन। उसके बाद हम चलते हैं शेप। शेप यानी आकार। तो बैक्टीरिया जो है वो बहुत सारी शेप्स में मिलता है और जो ये शेप है वो शेप इसको प्रोवाइड करती है इसकी सेल वॉल, कोशिका भित्ति, जो म्यूकोपेप्टाइड की बनी हुई है, पेप्टिडोग्लाइकन की बनी हुई है। तो सबसे पहला तरीके का जो बैक्टीरिया होता है वो है बेसिलस या दंडाणु। कैसा होता है ये? रॉड शेप्ड, छड़नुमा इसकी आकृति होती है। ये सिलेंड्रिकल होते हैं, मोटाइल या नॉन मोटाइल दोनों हो सकते हैं। मतलब जब इसमें फ्लैजिला यानी कशाभिका मौजूद होगी तो ये कैसे होंगे? मोटाइल, और नहीं होगी मौजूद तो ये होंगे नॉन मोटाइल।
ये लगभग 1.5 माइक्रोन्स तो लंबे होते हैं और 0.5 माइक्रोन्स इनकी चौड़ाई होती है। ठीक है? एग्जाम्पल देखिए, बेसिलस एंथ्रेसिस और लैक्टोबैसिलस, ये दंडाणु के प्रकार हैं। जब एक सिंगल रॉड होगी, है ना, सिंग एक दंड हो, एक छड़ हो, तब उसे कहेंगे बेसिलस। अगर दो हो एक दूसरे के साथ लगी हुई, जोड़े में हो, पेयर्स में हो, तब उसे कहते हैं डिप्लोबेसिलस, जैसे कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरिया। अगर एक चेन बना रहे हैं, लंबी चेन बनाते हैं, है ना, तब श्रृंखला में अगर मौजूद होते हैं तब उन्हें क्या कहते हैं? स्ट्रेप्टोबेसिलस। श्रृंखलाबद्ध होने पर स्ट्रेप्टोबेसिलस। तो ये देखिए एक दो तीन चार और इससे भी ज़्यादा लंबी चेन मौजूद हो सकती है। दूसरे प्रकार के बैक्टीरिया होते हैं कोकस या स्फेरिकल या गोलाणु। अब गोलाणु नाम से क्लियर है, स्फेरिकल नाम से क्लियर है, गोल होंगे, है ना, या तो गोलाकार होंगे या दीर्घवृत्तजीय होंगे, एलिप्सॉइडल होंगे, ठीक है। और इनका जो डायमीटर होगा गोले का वो कितना होगा? पॉइंट फाइव से point two point two five microns, ठीक है। हमेशा नॉन मोटाइल होते हैं, मतलब फ्लैजिला मौजूद नहीं होती। फ्लैजिला मौजूद नहीं होती मतलब atrichous, without trichome, atrichous. अब इसमें देखिए सब टाइप्स, माइक्रोकोकस, अगर सिर्फ एक है तो उसे कहेंगे माइक्रोकोकस। माइक्रोकोकस सेरोलाइटिकस इसका एग्जाम्पल है। डिप्लोकोकस, डिप्लोबेसिलस का मतलब क्या था? दो, है ना, इन पेयर, जोड़े में, तब अगर दो एक दूसरे के साथ हों तो डिप्लोकोकाई, मतलब डिप्लोकोकस न्यूमोनिया इसका एग्जाम्पल है। स्ट्रेप्टोकोकाई, देखा आपने स्ट्रेप्टोबेसिलस पढ़ा था, स्ट्रेप्टो टर्म कब यूज आती है? जब लॉन्ग चेन हो, लंबी श्रृंखला हो, तो स्ट्रेप्टोकोकाई में भी यही है। अगर काफ़ी लंबी श्रृंखला या चेन में मौजूद हो तब उसे कहेंगे streptococci. Example Streptococcus lactis. Tetracoccus, tetra का अर्थ कैसे होता है? चार से, हम्म? तो अगर चार के ग्रुप में मौजूद हों तब उन्हें कहेंगे टेट्राकोकाई। अच्छा एक और बात, कोकस टर्म जो है वो सिर्फ एक के लिए होती है, कोकाई टर्म यूज होती है जब एक से अधिक हो। नाइजीरिया, इसके अंदर देखिए नाइजीरिया के अंदर चार है। स्टेफाइलोकोकस, अगर ग्रुप इर्रेगुलर है, अगर ग्रुप इर्रेगुलर है, गुच्छे के अंदर मौजूद होते हैं, एक संख्या निश्चित नहीं होती, क्लस्टर में मौजूद होते हैं। स्टेफाइली जो वर्ड होता है उसका मतलब ही होता है क्लस्टर ऑफ ग्रेप्स।
अंगूर का समूह, तब उसे कहेंगे स्टेफाइलोकोकस, स्टेफाइलोकोकाई। एग्जाम्पल है इसके स्टेफाइलोकोकस एल्बस और स्टेफाइलोकोकस ऑरियस। ठीक है, लास्ट इसमें है सार्सिनी। सार्सिनी जो है इसका अर्थ होता है टू टाई, बाँध के रखना। कैसे बांधेगा? It divides in three planes in regular pattern producing a cuboidal arrangement of cells. तीन तलों में नियमित रूप से विभाजित होकर आठ अथवा अधिक कोशिकाएँ, कोशिकाओं का घनाभ बनाते हैं। क्यूबॉइड मतलब घनाभ, तो उसे सार्सिनी कहते हैं। जैसे सार्सिनी ल्यूटिया, सार्सिनी वर्टिक्युलाई। तो ये देखिए नीचे जो डायग्राम दिख रहा है आपको, चार आगे हैं चार पीछे हैं, इस तरीके की एक क्यूब बन गया है, तब उसे हम क्या कहेंगे? सार्सिनी कहेंगे। इसके अलावा तीसरा प्रकार है स्पाइरल और हेलिकल, कुंडलित या सर्पिल। जो कुंडलित और सर्पिल हैं वो बेसिलस और कोकाई के कंपैरिजन में बड़े होते हैं, तुलना में लार्ज होते हैं। इनका जो साइज़ है वो लगभग 10 से 50 माइक्रॉन्स लंबे और चौड़ाई जो है वो 0.5 से 3 माइक्रॉन्स तक होती है। ये हमेशा फ्लैजिलेट होंगे, कशाभिक होंगे। ठीक है, अब एकल व छोटी छोटी श्रृंखला बनाते हैं, है ना, ज़्यादा बड़े समूह नहीं बनाते ये। जैसे कि स्पाइरलम है तो उसको क्या कह रहे हैं, सिर्फ एक हेलिक्स, एक ही टर्न हो हेलिक्स का। ठीक है, तो उसके बाद देखिए सबसे पहला इसमें प्रकार है वाइब्रियो। विब्रियो क्या होता है? बिल्कुल छोटी कॉमा, अपन कॉमा लगाते हैं ना, अर्धविराम, उसके जैसा, ठीक है, विराम चिन्ह के जैसा होगा, मुड़ा हुआ छोटा सा, तो उसको हम क्या कहेंगे, विब्रियो कहेंगे। जैसे कि विब्रियो कोलाई, विब्रियो कॉलेरा, लंबाई इसकी 10 माइक्रॉन्स होती है और डायमीटर या व्यास इसका होता है 1.5 से 1.7 माइक्रॉन्स तक। फिलामेंटस तंतु में, तंतु हम जानते हैं क्या होता है, एक के बाद एक ही ट्रांसवर्स डिवीजन होके एक के बाद एक लगे हुए हो तो उसको क्या कहते हैं, तंतु या फिलामेंट कहते हैं। तो फिलामेंटस या तंतु में जैसे कि बेगोशिया और थियोथ्रिक्स। बहुरूपी या प्लियोमॉर्फिक, देखिए नाम से कंफ्यूज मत होइए, बहुरूपी का मतलब है कि अलग अलग शेप वाला, इसका मतलब ये नहीं अमीबा की तरह ये शेप चेंज कर सकता है, है ना, अमीबा की तरह ये शेप चेंज नहीं करता, ये अलग अलग एनवायरमेंटल कंडीशंस में, अलग अलग वातावरणीय परिवर्तनों में इनका आकार व माप, शेप और साइज जो है वो डिफरेंट हो जाता है।
तो इसलिए एक ही लाइफ साइकिल में, एक ही जीवन चक्र में इन्हें एक से अधिक रूपों में देख सकते हैं। एक से अधिक मतलब मोर देन वन शेप ये या साइज़ ये गेन कर लेते हैं, इसलिए इन्हें प्लियोमॉर्फिक कह रहे हैं। प्लियोमॉर्फिक या बहुरूपी का तात्पर्य यहाँ बिल्कुल ये नहीं है कि वो अमीबा की तरह शेप चेंज कर लेंगे। अलग अलग एनवायरमेंटल कंडीशंस में वो अलग अलग शेप में दिखेंगे, ये इसका तात्पर्य, जैसे कि एसिटोबैक्टर। अब आगे चलते हैं। ये अल्ट्रा स्ट्रक्चर का डायग्राम आपको पहले एक्सप्लेन किया हुआ है, तो अब इसमें हम आगे चलते हैं कि जीवाणु कोशिका की संरचना कैसी होती है, स्ट्रक्चर ऑफ बैक्टीरियल सेल। ये डायग्राम आपको एक्सप्लेन कर चुके हैं, इसलिए इसको वापस एक्सप्लेन नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ पर शुरू करते हैं हम सबसे पहले सबसे बाहरी परत अवपंक परत या स्लाइम लेयर से। अवपंक परत या स्लाइम लेयर जो है ये ग्लाइकोकैलिक्स का पार्ट है। ग्लाइकोकैलिक्स क्या होते हैं? पॉलीसेक्राइड्स जो कोशिका भित्ति के बाहर मिलते हैं, है ना। ये दो तरीके से मिल सकते हैं, अवपंक या संपुट, स्लाइम या कैप्सूल। तो देखिए क्या अंतर है बेसिकली, पहला कि जो कोशिका भित्ति के बाहर अगर सिर्फ पॉलीसेक्राइड्स मौजूद हैं, बहुशर्करा मौजूद है, तब तो वो क्या बनाएगी, अवपंक या स्लाइम लेयर। अगर बहुशर्करा के साथ पॉलीपेप्टाइड्स भी मौजूद हैं, मतलब नाइट्रोजनस सब्सटेंस अमीनो एसिड भी मौजूद है, तब वो क्या बनाएगी, संपुट या कैप्सूल बनाएगी। ठीक है, जैसे पॉलीसेक्राइड्स कौन कौन से हो सकते हैं, डेक्सट्रान, डेक्सट्रिन, लेविन, है ना, ये सब हो सकते हैं। तो क्या होता है, जो स्लाइम लेयर है वो जिलेटिनियस होती है, विस्कस होती है। ठीक है, क्यों? क्योंकि पॉलीसेक्राइड्स जो होते हैं, बहुशर्करा जो होती है वो पानी का अवशोषण करती है, वाटर को एब्जॉर्ब करती है और जिलेटिनस हो जाती है। ठीक है, जबकि कैप्सूल जो है वो जो कैप्सूल है वो कठोर होता है, है ना, वो संपुट जो है वो कैसा होगा, कठोर। दोनों का अपना अपना फंक्शन है। जो अवपंक है या जो स्लाइम लेयर है वो क्या करता है, पानी को स्टोर करता है, तो ये डेसिकेशन या निर्जलीकरण से बचाता है। जबकि जो संपुट है और मोर ओवर एंटीबॉडीज़ भी इस पर एक्ट, एक्ट नहीं कर सकती, प्रतिरक्षी जो हैं वो भी उस पर, उस प्रतिरक्षियों से भी ये रक्षा करता है। लेकिन जो अवपंक या संपुट है वो फैगोसाइटोसिस नहीं होने देता, कोशिकाशन नहीं होने देता। और ये कैप्सुलेट जो बैक्टीरिया हैं जिनमें कैप्सूल या संपुट मौजूद होता है वो अधिकांशतः अशूक होते हैं, अट्राइकस होते हैं।
ठीक है, तो आपको क्या याद रखना है कि ग्लाइकोकैलिक्स आउटर कवरिंग होती है जो पॉलीसेक्राइड से बनी हुई होती है, मैट्रिक्स से बनाएंगे एक दूसरे से मिल मिलने के जालीवत, है ना, मैट्रिक्स के रूप में मौजूद हों पॉलीसेक्राइड से बहुशर्करा, तो उसे ग्लाइकोकैलिक्स कहते हैं। ये ग्लाइकोकैलिक्स दो तरीके से मौजूद हो सकती है, स्लाइम और कैप्सूल, और पंख व संपुट। अगर सिर्फ पॉलीसेक्राइड्स से बनी हुई है तब उसे कहेंगे स्लाइम और वो जिलेटिनियस होगी, और अगर पॉलीसेक्राइड्स के साथ पॉलीपेप्टाइड्स भी मौजूद हैं तब वो बनाएगा संपुट या कैप्सूल। ठीक है, आगे हम चलते हैं सेल वॉल पे, कोशिका भित्ति। यहाँ पर जो कोशिका भित्ति है वो ग्रैन्युलर, टफ और रिजिड होती है। ये कोशिका भित्ति म्यूकोपेप्टाइड से बनी होती है। ये जो पेप्टिडोग्लाइकेन या म्यूकोपेप्टाइड है ये एन ए एम और एन ए जी का पॉलीमर है, बहुमर है। एन ए एम से हमारा मतलब है एन एसिटाइल म्यूरामिक एसिड और एन ए जी से हमारा मतलब है एन एसिटाइल ग्लूकोजामीन। इन दोनों के साथ पेप्टाइड चेन मौजूद हो सकती है चार से पाँच अमीनो एसिड की। साथ ही साथ कोशिका भित्ति में टेकोइक एसिड, लिपोप्रोटीन्स, लिपोपॉलीसेक्राइड्स भी मौजूद हो सकते हैं। फंक्शन क्या होता है? इसका फंक्शन होता है सेल शेप और रिजिडिटी को मेंटेन करना और प्रोटेक्शन। देखिए बहुत सारे शेप्स अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़े थे ना, बहुत सारे शेप जो हैं वो सारे शेप्स किसकी वजह से हैं? ये रिजिडिटी कौन प्रोवाइड करता है? सेल वॉल करती है। अगर सेल वॉल हटा देंगे तो इनकी जो शेप है वो सबकी एक जैसी ही हो जाएगी। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं। अच्छा, ये लेक्चर हम यहीं ख़त्म करते हैं। Thanks.